आज हम जाननेंगे Collision Domain और Broadcast Domain के बारे में Collision Domain को होता है और Broadcast Domain क्या होता है Collision Domain Collision Domain यह होता है इस नाम से पते सलता है कि Collision टक्कर होना, टक्कर होने की क्या-क्या chances रहेंगे हमारे device के अंदर तो the part of the network where packet collision can be occurred जहां पर भी packet का collision हो सकता है वो जड़िया को से सकती है कहां पर होती है, Collision occurred when two devices send the package same time on the shared network segment तो से कि क्या होता है कि यह हमारा hub है hub के अंदर एक पूरा hub जो होता है वो Collision Domain को show करता है अगर hub के अंदर यह PC 1 है PC 2 को data send करता है उसी दोरान कोई और तो किसी है जो किसी दूसरे node को data जिसमानों कि यह PC 3 है PC 4 को data send करता है तो simultaneously एक साथ दोनों packet हप पे आएंगे, हप पे आते ही यहां पे इनका Collision हो जाएगा, टक्कर हो जाएगी जिससे कि यह packet discard हो जाएगे तो switch के intelligent device नहीं होने के वज़े से यह हमें सब broadcast करता है और सारे के सारे packet एक ही समय में सभी के पास में जाता है यह fill-duplex mode पे काम नहीं करता है, half-duplex mode पे काम करता है switch जो हमारा होता है, वो intelligent device होता है switch का परते port, switch का हर एक port का अपना एक Collision Domain switch के अंदर यह port अपना एक Collision Domain रखता है दूसरा अपना Collision Domain रखता है, हर एक port का अपना एक Collision Domain होता है switch के अंदर अगर PC1 है, जो PC3 को पर पैकेट बेज रहा है PC2 और PC4 को पर पैकेट बेज रहा है तो क्या होगा कि यह इसके पास जाएगा इसकी पास में जो MacTable है, इसकी रैम के अंदर जाएगा, रैम के अंदर जो लेवल टू तक बीकैप्सुलेशन होगा और बीकैप्सुलेशन होगा और बीकैप्सुलेशन होगा, मैं कहते है तो उसी ही port के ऊकर forward होगा इसके अंदर कोलिशन होने के चांस कम होते हैं, बिल्कुल नेगलेट होते हैं लेकिन तरी port का अपना कोलिशन डॉमेन होता है तो इसी पकार हम आगे देखते हैं, ब्रोड़कास्ट डॉमेन के बारे में, ब्रोड़कास्ट डॉमेन वह होता है जहां पर हमारे पैकेज में कीमम दूरी तक जाते हैं, फोर्वर्ड एट होते हैं, अब जो है, अब जिसी यह राउटर वन है, राउटर वन का ही है, महलोग यह lane port है, यह lane 1 है, यह lane 2 है, और यह lane 3 port है. तो the router का हर एक जो individual port है, उसका अपना एक broadcast domain होता है. यह हम यह कह सकते हैं, कि the router जो layer 3 पे काम करता है, यह broadcast domain को तोडने के काम करता है. तो इसका broadcast domain यहां पर हम एक switch लगा हुआ है, switch से आगे hub लगा हुआ है, hub में 3 PC लगे हुआ है, तो यह इसका individual एक पूरा का पूरा broadcast domain होगा, यहां से अगर कोई packet को जो broadcasting करते हैं, forwarding mode में करते हैं, तो वो switch के पास जाएगा, switch उसको hub के पास में, और सारे के सारे end device तर इसे बकार यह दो नमबर है L2, इसका यह broadcast domain होगा, यह इसका broadcast domain होगा, तो यह हमारे जो अभी हमने पढ़ा है, यह है collagen domain और broadcast domain के अंदर, well, thank you for listening.